नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, अगर आप भी हिमाचल प्रदेश LT Commission 2021 की तैयारियां कर रहे हैं और वो वाली परीक्षा आप देने जा रहे हैं तो ये वाला लेक्चर आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं 20 दिसंबर 2020 की जो परीक्षा थी LT Commission की, उसमें जो प्रश्न पूछे गए थे उनके बारे में हम थोड़ी हल्की हल्की चीज़ें जानेंगे कि किस तरीके का प्रश्न जो है पीछे पूछा गया था और आपको अपनी तैयारियों को किस तरीके से और बेहतर करने की ज़रूरत है। तो इसमें मेनली हम दो तीन पार्ट्स में इसको डिवाइड करेंगे इस वीडियो को, और यहाँ पर हम मेनली जो पहले के 50 प्रश्न हैं उनको देखेंगे और आगे वाले लेक्चर में हम इसके अगले जो हमारे और जो प्रश्न बचते हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। तो पहले के जो 50 प्रश्न हैं उनको हम देखने की कोशिश करेंगे यहाँ पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके का जो प्रश्न है वो 2020 में पूछा गया था और आपको अपनी तैयारियों में ज़्यादातर फोकस करने की ज़रूरत कहाँ पर है। हालांकि हमने LT Commission के ऊपर एक कंप्लीट वीडियो बनाया हुआ है जिसमें हमने ये चीज़ें बताई है कि किस पोर्शन से कितनी कितनी चीज़ें पूछी जाती हैं। जो लोग नए हैं शायद उन लोगों के लिए वो ज़्यादा ज़रूरी है, बाकियों के लिए तो बाकी तो I think सब लोग जानते ही हैं किस तरीके की परीक्षा जो है पूछी जाती है। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ ये है दोस्तों कि इस लेक्चर को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप LT Commission की तैयारियां करना चाहते हैं, ऑनलाइन क्लासेस लेना चाहते हैं, तो Hindi sahitya warta चैनल ने इस बार से कोशिश की है और हमारे साथ बहुत सारे विद्यार्थी जुड़ चुके हैं। हमारा दो इसमें कोर्स शुरू कर दिए हमने, दो बैच। तो आप भी अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने अपना मोबाइल नंबर दिया है, तो उसमें आप व्हाट्सएप के ज़रिए हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं अगर आपने लाइव क्लासेस ज्वाइन करनी है तो। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की, और सबसे पहला हम यहाँ पर प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए प्रश्न पूछा गया है आपका निबंध संग्रह से। तो निबंध संग्रह बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपको सीधा और सिंपल प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं। देखिए, अंतस्थल तरलाग्नि मरिखाल की हाय, ये जो निबंध हैं ये निबंध संग्रहों के लेखक कौन हैं? सिंपल सा प्रश्न आपको पूछा गया है, टू the point प्रश्न पूछा गया है कि आपको तीन निबंध दिए गए हैं, उनके आपको रचनाकार का नाम बताना है। तो इनके जो रचनाकार है देखिए आचार्य चतुर्सेन शास्त्री, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होना चाहिए था, विकल्प नंबर ए। तो जो आचार्य चतुर्सेन शास्त्री देखिए उन्हीं के ये अंतस्थल तरलाग्नि मरिखाल की हाय ये निबंध इनके हैं। इसके अलावा आप देखते हैं कि जो यहाँ पर विकल्प है देखिए बालकृष्ण भट्ट, तो बालकृष्ण भट्ट जो है देखिए ये जो रचनाकार हैं, ये आपके जो निबंधकार हैं ये है भारतेंदु युगीन निबंधकार, और जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल हुए हैं उन्होंने इन्हें हिंदी का स्टील कहा है। साथ ही साथ इनको मनो मनोविकार संबंधी निबंधों के जो प्रवर्तक भी इनको माना जाता है कि मनोविकार संबंधी निबंध सबसे पहले इन्होंने ही लिखे थे। तो ये एक महत्वपूर्ण चीज़ है इनके बारे में, तो इस के भी रिगार्डिंग भी आपको हो सकता है पूछा जाए, तो ये आपने याद रखना है। इसके अलावा इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं देखिए बालकृष्ण भट्ट जी की, तो कालचक्र का चक्र इनका एक प्रसिद्ध नाटक है। इसके साथ ही साथ प्रतिभा लिखा इन्होंने, और बाल विवाह, कल्पना इत्यादि इत्यादि इनके कुछ महत्वपूर्ण निबंध हैं। हालांकि ये निबंधकार के रूप में ही ज़्यादातर फेमस हैं भारतेंदु युगीन रचनाकारों में।
नेक्स्ट है देखिए यहाँ पर चंद्रधर शर्मा गुलेरी। तो जो चंद्रधर शर्मा गुलेरी हैं, इनकी एक जो दो तीन कहानियाँ वो बहुत फेमस है, वहाँ से प्रश्न पूछा जाता है, लेकिन यहाँ पर इनकी जो निबंध संग्रह है उससे प्रश्न रखा गया है। तो इनके जो निबंध संग्रह की अगर हम बात करें, इनके दो निबंध संग्रह हैं, निबंध हैं, एक तो कछुआ धर्म है, दूसरा मारेसी मोही कुठाओं। ये इनके बहुत ही महत्वपूर्ण रचनाएं हैं। महादेवी वर्मा की अगर बात करें तो महादेवी वर्मा की श्रृंखला की कड़ियाँ प्रसिद्ध इनका निबंध संग्रह है और इसके साथ ही साथ साहित्यकार की आस्था तथा अन्य निबंध, संकल्पिता इत्यादि भी इनके निबंध हैं। तो देखिए सीधे सिंपल से आपको ऐसे इनका याद रखना है। तो सही उत्तर यहाँ पर था, इसका सही उत्तर विकल्प नंबर ए था, जो आपका अंतस्थल, तरलाग्नि और मरिखाल की हाय हैं। ये किसके हैं? ये हैं आपके जो आचार्य चतुर्सेन शास्त्री जी हुए हैं उनके निबंध संग्रह हैं। तो ये आपका पहला प्रश्न यहाँ पर कंप्लीट होता है। दूसरा प्रश्न हम जानने की कोशिश करते हैं कि श्रृंखला की कड़ियाँ, तो ये हमारे पहले प्रश्न में ही अपने आप चला गया कि श्रृंखला की कड़ियाँ क्या है, महादेवी वर्मा का है। महावीर प्रसाद जो द्विवेदी हैं, देखिए इनकी जो प्रसिद्ध कृति है, महावीर प्रसाद की जो प्रसिद्ध रचना है वो है संपत्ति शास्त्र, जिसमें इन्होंने अर्थशास्त्र या उसकी बात कही है, अर्थशास्त्र की महावीर प्रसाद द्विवेदी ने, और आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इनके निबंधों को बातों का संग्रह कहा है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, इसको आपने फोकस करना है। जयशंकर प्रसाद ये कहानीकार, सॉरी आपके कहानीकार भी हैं, नाटककार भी हैं और आपके उपन्यासकार भी के रूप में भी चित्रित इनको किया जाता है, लेकिन जो निबंधकार के रूप में इनको ज़्यादा वो पहचान नहीं मिली है। ये चीज़ आपने याद रखना है, निबंधकार ये नहीं है। और डॉक्टर नगेंद्र, इनके समस्त जो निबंध हैं देखिए किस संग्रह में, आस्था के चरण नाम से इनके निबंधों का संग्रह है, तो इस चीज़ को भी आप थोड़ा सा याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए प्रश्न नंबर तीन, कौन तू फुलवा बीननहारी के रचयिता कौन है? तो कौन तू फुलवा बीननहारी, तीनों आपके जो पहला, दूसरा और तीसरा, तीन प्रश्न यहाँ से रखे गए हैं, तीनों के तीनों आपके किससे हैं, निबंध संग्रह से हैं। और यहाँ पर विद्यानिवास मिश्र, विद्यानिवास मिश्र छितवन की छां इनका पहला जो निबंध है, और विद्यानिवास मिश्र के सबसे ज़्यादा निबंध माने जाते हैं। ये ललित निबंधकारों में प्रमुख नाम इनका आता है। ललित निबंधों की शुरुआत जो है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी से मानी जाती है। इसके अलावा कुबेरनाथ राय, ठीक है, तो ये भी आपके ललित निबंधकार हैं, इनसे भी आपको प्रश्न पूछे जा सकते हैं, कुबेरनाथ राय, और ये भी इंपॉर्टेंट नाम है। और विद्यानिवास मिश्र, इनसे भी आपको प्रश्न पूछे जाते हैं, दोनों ही आपके ललित निबंधकार हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल रसवादी आलोचक, इसके बारे में भी आप ध्यान रखिए थोड़ा सा। इनके समस्त निबंध संग्रह जो चिंतामणि भाग एक और भाग दो के अलावा भाग चार तक उसमें प्रकाशित हैं ये, इसको आप देख लीजिए, चिंतामणि के नाम से आचार्य रामचंद्र शुक्ल के निबंध हैं। और प्रारंभ में ये विचार विधि शीर्षक से इसमें रखा गया था इसका, आचार्य शुक्ल का, ठीक है।
हरिशंकर परसाई बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है, परसाई से भी आपको प्रश्न पूछा जाता है, तो हरिशंकर परसाई आपके व्यंग्यकार के रूप में चित्रित हैं। तो यहाँ पर इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा, देखिए तीसरा जो प्रश्न है उसका उत्तर होगा विद्यानिवास मिश्र, सही उत्तर होगा। कौन तो फिलवा बिनन हारी के रचयिता। अगला प्रश्न है देखिए, शिव प्रसाद सितारे हिंद का पहला निबंध कौन सा है? तो शिव शिव प्रसाद सितारे हिंद का, तो यहाँ पर अलग अलग रचनाएं आपको दी गई थी। कुटज, तो कुटज किसका है? ये है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का। एंड इसके अलावा जो रानी केतकी की कहानी है, देखिए ये तो आपका जो एक गद्य कथा के रूप में भी इसको चित्रित किया गया है। रानी केतकी की कहानी उदयभान चरित के नाम से प्रसिद्ध है। मुंशी इंशाअल्लाह खां, हालांकि कुछ लोग इसको उपन्यास मानते हैं, तो ये रचनाएं शिव प्रसाद सितारे हिंद की थी ही नहीं। तो राजा भोज का जो सपना है देखिए ये इनकी प्रसिद्ध रचना है। तो यहाँ पर विकल्प नंबर बी सही उत्तर इसका होना चाहिए था। नेक्स्ट है देखिए, परीक्षा गुरु उपन्यास कब लिखा गया? तो परीक्षा गुरु उपन्यास लाला श्रीनिवास दास का है। हम सब लोग जानते हैं, जब भी उपन्यासों में जाते हैं तो बेसिक चीज़ यहीं से तो हम शुरू करते हैं। अठारह सौ बयासी में लिखा गया था इसको, और ये अंग्रेजी ढंग का पहला मौलिक नाटक आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने इसको माना है, है ना। तो यहाँ से भी आपको प्रश्न पूछा जा सकता है, परीक्षा गुरु के रचयिता कौन है, ऐसे भी प्रश्न बन सकता है, या फिर अंग्रेजी ढंग का पहला मौलिक नाटक कौन सा है, ऐसे भी प्रश्न पूछा जा सकता है। विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होना चाहिए। तो यहाँ से आप समझ गए होंगे, पहले के जो पांच प्रश्न हैं पांचों बहुत ही कॉमन से प्रश्न रखे गए हैं, कोई ज़्यादा डीप आपको साहित्य से नहीं पूछा जाता है। बेसिक चीज़ों से आपने शुरुआत करनी है और यही बेसिक चीज़ें Hindi sahitya warta और आ, हम आपको करवाते रहते हैं, तो आप चाहें तो हमारे लाइव लेक्चर्स ले सकते हैं। चलिए नेक्स्ट है देखिए, अमृत और विष के रचनाकार कौन है? तो ये भी उपन्यास है। किसका उपन्यास है? ये अमृतलाल नागर का उपन्यास है, अमृत और विष। बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है अमृतलाल नागर की। अमृतलाल नागर के जो बूंद और समुद्र, ये भी इनका एक फेमस नाटक है, उपन्यास है। इसके अलावा इन्होंने खंजन नयन और मानस का हंस, जो ये जो आपका तुलसी तुलसीदास है उसके जीवन पर आधारित जो है ये, और खंजन नयन जो है वो सूरदास के जीवन पर आधारित इनकी प्रसिद्ध रचना है अमृतलाल नागर की। इसके बाद दूसरे नंबर पर यहाँ पर यशपाल रखा गया है। देखिए यशपाल का भी झूठा सच, दादा कॉमरेड पार्टी कॉमरेड, झूठा सच जो इनका बहुत ही महत्वपूर्ण है, देश विभाजन पर इनका जो उपन्यास है उसको भी आप देख सकते हैं, वहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है, कई बार प्रश्न वहाँ से रखे गए हैं। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर है देखिए अगला, जो यहाँ पर भगवती चरण वर्मा का नाम भी, हालांकि मोहन राकेश, मोहन राकेश नाटककार के रूप में प्रसिद्ध हैं, है ना। तीन इनके फेमस नाटक हैं, आधे अधूरे जिसको माइलस्टोन भी कहा जाता है नाटकों का, है ना, वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके साथ ही साथ इन्होंने लहरों के राजहंस लिखा, साथ ही साथ इन्होंने आषाढ़ का एक दिन भी लिखा है। ये तीनों महत्वपूर्ण इनकी रचनाएं हैं। भगवती चरण वर्मा, वर्मा त्रयी के प्रमुख कवियों में आते हैं ये। हालांकि इनको जो जो सीधे साधे रास्ते या इस तरीके की एक इनकी एक रचना है, उसको भी आप देख लीजिए भगवती चरण वर्मा से, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट नाम है वैसे। अगला प्रश्न है देखिए, मुझे चांद चाहिए उपन्यास के लेखक कौन हैं? तो मुझे चांद चाहिए उपन्यास के जो लेखक हैं ये सुरेंद्र वर्मा हैं। तो सात प्रश्न हैं, उनमें से बहुत सारे प्रश्न आपके निबंधों से थे, कुछ प्रश्न आगे के क्या हैं वो आपके हैं अब उपन्यासों से, ठीक है। तो सिंपल सा प्रश्न देखिए, यहाँ भी रचना पूछी गई और उसके रचनाकार का नाम पूछा गया। तो मतलब अभी तक स्थिति यही है कि आपको रटना है उन चीज़ों को, मतलब बेसिक चीज़ों को समझना है कि इसमें क्या है। अगर यही परीक्षा यूजीसी नेट की होती तो यहाँ पर प्रश्न पूछने का ढंग कुछ अलग होता, थोड़ा सा इसमें डिफिकल्ट आपका लेवल हो सकता था। हो सकता था पूछा जाए कि मुझे चांद चाहिए का उपन्यास के जो उपन्यास में कौन सा प्रमुख पात्र है, ऐसे भी पूछा जा सकता था। लेकिन यहाँ पर सिंपल पूछा गया है कि इसके रचनाकार कौन है, तो यह है सुरेंद्र वर्मा। मन्नू भंडारी के उपन्यास I think आप सब लोगों को आ जाते हैं, दो इनके फेमस उपन्यास हैं, है ना। आपका बंटी जिसमें से प्रसिद्ध है, बाल मनोविज्ञान को चित्रित करने वाला इनका उपन्यास है। जैनेन्द्र, जैनेन्द्र के जो पहले के प्रारंभिक तीन चार उपन्यास हैं वो बहुत महत्वपूर्ण है। इसके अलावा इन्होंने मुक्तिबोध वगैरह वगैरह भी कुछ लोग कुछ रचनाएँ लिखी हैं इन्होंने। यहाँ पर सब जो प्रमुख हैं इनके देखिए, त्यागपत्र, सुनीता, कल्याण, सुखदा, विवर्त, ऐसे ऐसे इनके कुछ उपन्यास हैं। जैनेन्द्र जो है आपके मनोविश्लेषणवादी उपन्यासकार हैं, ये चीज़ भी आपको थोड़ा हो सकता है पूछा जाए, और मनोविश्लेषणवादी ही आपके अज्ञेय भी हैं, ठीक है। अज्ञेय के जो उपन्यास हैं, तीन इन्होंने उपन्यास लिखे हैं, वो सब आप लोग जानते हैं। शेखर एक जीवनी, नदी के द्वीप और अपने अपने अजनबी, ये इन तीन शीर्षकों से इन्होंने दस दस साल के अंतराल में लिखे हैं, ठीक है। तो इसको भी आप याद रख सकते हैं। अज्ञेय भी बहुत महत्वपूर्ण है। जो जितने भी विकल्पों में नाम रखे गए हैं देखिए, ये सारे इंपॉर्टेंट हैं, मतलब यही बेसिक हैं, इनको ही आपने फोकस करना है। नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर देखिए, मित्रो मरजानी, मित्रो एक पात्र है इसकी, मित्रो मरजानी की। जिंदगी नामा कृष्णा सोबती, यूजीसी नेट में भी ये उपन्यास रखा गया है। और डार से बिछुड़ी, बहुत ही महत्वपूर्ण इनके उपन्यास हैं। ये किसके हैं? कृष्णा सोबती के उपन्यास हैं, ये आपने याद रखने हैं। कृष्णा सोबती बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है, ये महिला लेखिकाओं में जितने भी यहाँ चारों रखे हैं, चारों इंपॉर्टेंट हैं आपके उपन्यासकार। उषा प्रियंवदा, उषा प्रियंवदा के पचपन खंबे, लाल दीवारें, रुको गई नहीं राधिका, है ना, ये इनके प्रसिद्ध उपन्यास हैं। इसके साथ ही साथ भीष्म साहनी भी उपन्यासकार के रूप में फेमस हुए हैं और इनके नाटककार के रूप में भी इनको जाना जाता है। तो भीष्म साहनी के जो नाटकों को याद करने की ट्रिक हमने अपने लेक्चर्स में बताई है, है ना। तो अगर आप यूजीसी नेट की तैयारियां हमारे साथ कर रहे होते या फिर आपने वो वाले लेक्चर्स देखे हैं तो वहाँ पर आपको अच्छे तरीके से इनके जो उपन्यासों को आप एक चुटकी में कैसे याद रख सकते हैं, बहुत ही सिंपल सी एक ट्रिक है। जख त्वम कुनी, झरोखे, कड़ियाँ, तमस, वसंती, मायादास की माड़ी, कुंतो, नीलू, नीलिमा, नीलोफर, ये इनके सारे उपन्यास इसी ट्रिक में आ जाते हैं, तो आप इसको भी याद रख सकते हैं। फिर आता है श्रद्धाराम फिलौरी। तो श्रद्धाराम फिलौरी, इनके बारे में तो आप सब लोग जानते हैं कि इन्होंने क्या किया था।
इन, इनकी जो प्रसिद्ध रचना है भाग्यवती, ठीक है, तो 1877 इसका रचनाकाल है, वो इनका प्रमुख उपन्यास माना जाता है। और इसके साथ ही साथ इन्होंने ओम जय जगदीश हरे जो आरती है उसका भी इन्होंने रचना की है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है श्रद्धाराम फिलौरी के बारे में। प्रसाद जी की प्रकाशित पहली कहानी कौन सी थी? तो जो प्रसाद की पहली कहानी थी देखिए ये थी ग्राम, इसको आपने याद रखना है। और यहाँ से प्रश्न आपके लिए छोड़ता हूँ कि ग्राम का जो प्रकाशन वर्ष क्या है। इसके अलावा ये आकाशदीप, छोटा जादूगर, इंदुमती, ठीक है, ये इनकी जो इंदुमती है ये तो इनकी कहानी नहीं है, किशोरीलाल गुप्त जी की है। आकाशदीप जो है प्रसाद जी की रचना है, इसको आपने ध्यान रखना है। तो कहानी से भी आपको एक दो प्रश्न पूछे गए हैं। देखिए जितने भी आपके जो ये कहानी आंदोलन हुए हैं ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पर दसवां जो प्रश्न है देखिए, कहानी आंदोलनों के बारे में आपको प्रश्न पूछा जा सकता है कि कौन कौन से कहानी आंदोलन चले हैं। तो यहाँ पर सचेतन कहानी पूछा गया है, तो सचेतन कहानी के प्रवर्तक हैं देखिए आपके महीप सिंह, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होना चाहिए। अमरकांत जो है समकालीन कहानी के अंतर्गत आएंगे और मोहन राकेश नई कहानी के जो ये प्रणेताओं में आते हैं। मोहन राकेश, कमलेश्वर और एक जो अन्य नाम आता है वो है आपका जैनेन्द्र। तो इन तीनों को भी आप याद रख लीजिए कि ये नई कहानी आंदोलन के प्रवर्तक रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर प्रश्न है सचेतन कहानी, तो सचेतन कहानी में आपका महीप सिंह का नाम आ जाएगा, अमरकांत जो है समकालीन कहानीकारों में आएंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है देखिए ग्यारहवां प्रश्न यहाँ पर, नई कहानी का प्रारंभ किसकी कहानियों से माना जाता है? तो ये बहुत ही सिंपल प्रश्न था। हम सब लोग जब भी कहानी के बारे में पढ़ते हैं तो निर्मल वर्मा का जिक्र जरूर आता है। निर्मल वर्मा जो है ग्रामीण परिवेश के रचनाकार न होकर इन्होंने शहरी जीवन को अपने साहित्य में रखा हुआ है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। परिंदे इनकी एक कहानी संग्रह था, ठीक है, परिंदे 1960, यहाँ से माना जाता है नई कहानी का प्रवर्तन। मोहन राकेश के बारे में हमने यहाँ पर जिक्र कर लिया, जैनेन्द्र के बारे में भी हमने यहाँ पर जान लिया था। जैनेन्द्र का जब भी जिक्र होगा तो यहाँ पर आपने एक चीज़ ध्यान रखना कि जैनेन्द्र जो क्या है वो आपके जो मनोविश्लेषणवादी रचनाकार रहे हैं। कमलेश्वर का जिक्र भी इन्हीं के साथ था, है ना। तो नई कहानी के अंतर्गत कमलेश्वर भी आते हैं। कमलेश्वर की कहानियाँ कई बार पूछी जाती हैं, इनके जो उपन्यास पूछे जाते हैं, कितने पाकिस्तान, बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है इसकी, इसको भी याद रख सकते हैं आप। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, रैन बसेरा अतिथि देवो भव किसके कथा संग्रह है? तो ये भी आपके जो अब्दुल बिस्मिल्लाह हैं, देखिए ये महत्वपूर्ण नाम है, ये भी आपके समकालीन कहानीकारों में है। तो कहानियाँ, उपन्यास और निबंध, ये तीन जो विधाएं हैं, तीनों विधाएं अभी तक पूछी गई हैं प्रश्न संख्या बारह तक, ठीक है। यहाँ पर जो बदी उजमा एक चूहे की मौत के नाम जो इनका उपन्यास है बहुत फेमस है, उससे भी इनको आप याद रख सकते हैं, ठीक है। असगर वजाहत से भी पूछा जा सकता है और दिलसार बेगम इतना महत्वपूर्ण नाम नहीं है हिंदी साहित्य में, तो इसलिए आपको सिंपल सा यहाँ पर अब्दुल बिस्मिल्लाह को याद रखना है और साथ ही साथ बदी उजमा को थोड़ा बहुत देख लेना है। किस विद्वान की मान्यता है कि नाटक का उदय मृत वीरों की पूजा से हुआ? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होना चाहिए विकल्प नंबर ए होना चाहिए, डॉक्टर रिजले। ये आपके पाश्चात्य चिंतक थे, ये मानते थे कि नाटक का उदय जो है वो मृत वीरों की पूजा से माना जाता है, ठीक है।
आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो नाटकों के संबंध में क्या कहते हैं, या ग्रियर्सन या पिशेल, इनके बारे में ज़्यादा चीज़ें अभी उपलब्ध नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर इसका जो मेन उत्तर है वो यही है। और इसके अलावा इस पर कोई ज़्यादा नाटकों के उदय के बारे में ये ये जो बात कही है मृत वीरों वीरों का पूजा से हुआ है, इसके बारे में कोई ज़्यादा जानकारी उपलब्ध नहीं होती है। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, प्रसादोत्तर नाटककारों में निम्न में से कौन सा नहीं है? तो उपेंद्र नाथ अश्क, ये आपके प्रसादोत्तर नाटककारों में इनका जिक्र आता है। 1935 के बाद ही तो इन्होंने लिखना शुरू कर दिया था। रामकुमार वर्मा, रामकुमार वर्मा भी जो आपके प्रसादोत्तर या छायावाद युग के बाद के हैं। इसके अलावा यहाँ पर विष्णु प्रभाकर हैं, ये भी आपके छायावाद के बाद के हैं, जो समकालीन नाटककारों में इनका जिक्र आता है। तो ये सभी के सब क्या थे? प्रसादोत्तर नाटककार हैं। यहाँ पर इसका सही उत्तर हो जाना चाहिए था इनमें से कोई नहीं, विकल्प नंबर डी जो था। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर है, देखिए पंद्रहवां प्रश्न रखा गया है कि लोजाइनस द्वारा प्रतिपादित काव्य सिद्धांत कौन सा है? तो देखिए इनका जो सिद्धांत था औदात्य सिद्धांत, तो यहाँ पर आपको जो पाश्चात्य विचारक हैं उनसे प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं LT Commission में, और ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। कहाँ से आप इनको याद रख सकते हैं, कौन सी पुस्तकें अच्छी हैं, और पुस्तकों के बारे में हमने एक कंप्लीट लेक्चर तैयार किया हुआ है कि यहाँ से आपको वो पुस्तकें हेल्प करेंगी आपको ये परीक्षा क्रैक करने के लिए। तो आप चाहें तो उन लेक्चर्स को भी देख सकते हैं। LT Commission के नाम से या एलटी के नाम से हमने लैंग्वेज टीचर के नाम से एक प्लेलिस्ट बनाई है, उसको जाके आप देख सकते हैं, वहाँ पर कंप्लीट चीज़ें आपको मिल जाएगी। हल्का हल्का जो प्रमुख है कि कैसे इसमें कौन सी बुक्स ज़रूरी हैं, या फिर किस तरीके का पैटर्न रहता है, या फिर आपको मॉक टेस्ट भी वहाँ पर एक दो मिल जाएंगे, तो आप उसको भी देख सकते हैं। लैंग्वेज टीचर के नाम से हमारी जो प्लेलिस्ट है। तो सही उत्तर था इसका औदात्य, उदात्त सिद्धांत इन्होंने दिया। अनुकरण की अगर बात करें तो ये था अनुकरण का सिद्धांत दिया है आपका अरिस्टोटल ने, और विरेचन का सिद्धांत भी उन्होंने ही दिया है। ठीक है, तो सही उत्तर यहाँ पर क्या था? औदात्य था। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, सस्यूर शोकोलवस्की, रोमन योकोबसन किस साहित्य धारा से जुड़े थे? तो ये थे आपके रूपवादी साहित्य धारा से, जबकि यहाँ पर बिंबवाद, बिंबवाद में टी ई हयूम आता है, ये नाम बिंबवादियों के नहीं हैं, ये थे आपके रूपवादी। तो ये चीज़ आपने ध्यान रखना था इसके बारे में। और इसके अलावा प्रतीकवाद, साम्यवाद, बिंबवाद, ये जितने भी वाद आते हैं आपके पाश्चात्य काव्यशास्त्र के अंतर्गत, इनके बारे में प्रश्न जरूर पूछा जाता है, चाहे मार्क्सवाद की बात करो आप, चाहे रूपवाद की, चाहे संरचनावाद की, चाहे फिर उत्तराधुनिकतावाद की, यहाँ से प्रश्न जरूर बनता है। आर्स पोइटिका किस रचना शिल्प में रचित है? तो आर्स पोइटिका लोजाइनस से पहले की रचना मानी जाती है, ये काव्य में थी, तो काव्य का मतलब है यहाँ पर पद्य। ठीक है, आर्स पोइटिका हॉरेस की रचना है ये, ये थी आपकी पद्य में, तो सही उत्तर होना चाहिए था विकल्प नंबर बी। अगला प्रश्न जो रखे गए हैं देखिए ग्रामर से रखेंगे, बहुत ही सिंपल, बहुत ही साधारण जो ग्रामर पूछा गया है, इसमें ज़्यादा मुश्किल प्रश्न नहीं रखा गया था। देखिए मछली में, मछली पानी में रहती है, इस वाक्य में मैं किस कर, किस कारक का चिन्ह है? तो कारक की जो विभक्ति चिन्ह है वही आपको छांटने थे। यहाँ पर मैं अधिकरण, कर्ता ने कर्म को कर्ण से के द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से जुदाई, इस तरीके से जो है जो ये कारक के चिन्ह है ये ही आपको याद रखने थे। दोनों जगह मैं मैं लग, लगा है, देखिए यहाँ पर भी मैं, यहाँ पर भी मैं, इस वाक्य में, तो आप कहीं से भी ले लीजिए, इसको यहाँ से लेना था हमने, है ना। मछली पानी में रहती है, तो पानी में अधिकरण, मैं से मतलब है अधिकरण।
जिसका जिसका किस सर्वनाम का यौगिक रूप है, तो ये था आपका जो, तो ये से नहीं होना था, जो से इसका सही उत्तर होना था, ठीक है, उसका से हो जाना था उन, ठीक है, वह वगैरह। धातु में ना जोड़ने से क्या बनता है, तो अगर हम धातु में ना जोड़ देते हैं तो वहाँ पर आपकी सामान्य क्रिया बन जाती है। जैसे आप है खेल धातु में उसका ना जोड़ देंगे खेलना, पढ़ धातु में ना जोड़ देंगे पढ़ना, चल धातु में ना जोड़ देंगे तो चलना। इस तरीके से जो आपकी क्रिया बनती है, देखिए धातु में ना जोड़ने से ही बनती है, तभी आपकी वो क्रिया बनती है। इस चीज़ के बारे में भी आपको थोड़ी सी जानकारी रखना जरूरी है। बेसिक ग्रामर और बेसिक लिटरेचर, यही चीज़ें तो पूछी जा रही है, और बेसिक सा ही आपको जो पाश्चात्य काव्यशास्त्र है वो पूछा जाता है। पाश्चात्य काव्यशास्त्र के लिए मैंने आपको पहले ही कह दिया है, अगर आप एक्स्ट्रा अलग से बुक ले सकते हैं तो ठीक है, नहीं ले सकते तो फिर आपके पास पांड्यन पांडे जो हमने बताई भी है कंप्लीट वीडियो में कि उस बुक को ले लीजिए। यूजीसी नेट की आप कोई भी बुक उठा सकते हैं, या फिर आपके पास एक आधी बुक अगर कोई भी है तो वहाँ पर अभी आपको ये चीज़ें मिल जाएंगी। नेक्स्ट जो प्रश्न है देखिए, व्योम का समानार्थी शब्द क्या है? तो व्योम का जो समानार्थी शब्द ये हम सब लोग जानते हैं, व्योम होता है आपका आकाश, आकाश का मतलब है अंबर, अंबर, ठीक है, ये आपने याद रखना है। ओजस्वी का विलोम शब्द, और ये प्रश्न जो है बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार इसको पूछा गया है। तो ओजस्वी का मतलब होता है निस्तेज, ठीक है, ओजस्वी का विलोमार्थक निस्तेज, जिसमें तेज ना हो, ठीक है, तो ये सही उत्तर होना चाहिए। तो अनुलोम, ये जो आपके विलोम और जो दूसरा आपका पर्यायवाची शब्द हैं, बहुत ही सिंपल सी होते हैं, आपको खुद इनको याद रखना है। कई बार आपको थोड़ा सा अ या अनु जोड़ के ही इसको ऊपर नीचे करना होता है, तो इस चीज़ को आप देख लीजिए। आंधी के आम मुहावरे का अर्थ होता है सस्ती वस्तु, विकल्प नंबर सी सही उत्तर होना चाहिए इसका। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, मुंह पर रख देना, तो ये जो मुहावरे वगैरह हैं इनको भी आप साइड बाय साइड याद करते रहिए, है ना, यहाँ से आपको ज़रूर प्रश्न पूछे जाते हैं। मुहावरों के ऊपर भी हमने कंप्लीट बताया हुआ है, जहाँ पर हमने पारिभाषिक शब्दों के बारे में भी बताया है, उसी प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगी कहाँ से आपको ये चीज़ें मिलेंगी। तो सिंपल सा है, इसको भी आप देख लेना, सामने कह देना। नेक्स्ट देखिए, होंठ चाटना, चाटना का अर्थ क्या है? होंठ चाटना का अर्थ है किसी खाद्य पदार्थ का मज़ा लेना, ठीक है। तो आप देखते हैं कि कोई कहते हैं कि आप उंगली चाटते रह जाएंगे, कोई कहते हैं कि आप होंठ चाटते रह जाएंगे, चाटते रह जाएंगे, ठीक है। चूहा का पर्यायवाची क्या है? तो ये मूषक है, बहुत सिंपल सा है। स्मरण का अनुस्मरण या सॉरी विस्मरण होगा इसका, ठीक है, स्मरण का, है ना, अविस्मरणीय बोलते हैं ना, तो यहाँ पर विस्मरण होगा। अतिक्रमण में उपसर्ग, तो उपसर्ग ऐसे शब्दांश जो शब्द के प्रारंभ में जुड़कर शब्द के अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं, उनको कहते हैं हम आपका उपसर्ग। अगर पूछा जाए प्रत्यय, तो प्रत्यय का मतलब होता है ऐसे शब्दांश जो शब्द के अंत में जुड़कर क्या करते हैं, शब्दों में परिवर्तन कर देते हैं, that is called प्रत्यय। तो यहाँ पर उपसर्ग पूछा है, उप का मतलब होता है पहले, है ना, तो यहाँ पर अति है, इसमें क्रमण में अति लग गया तो ये अति क्या है, उपसर्ग है। भावों, विचारों और संवेदनाओं के आदान प्रदान को क्या कहा जाता, तो ये संप्रेषण कहा जाता है, ठीक है। वाद विवाद भी नहीं कहा जाता और भाषण भी नहीं होता, इसको हम संप्रेषण कहते हैं, बातचीत कहते हैं। Film, radio, internet, TV, radio संप्रेषण के कैसे रूप हैं, तो ये है जनसंचार माध्यम। तो लोगों को जो, जो लोगों के संचार के जो माध्यम है, सामूहिक वार्तालाप नहीं आएगा, व्यक्तिक भी नहीं आएगा, तो विकल्प नंबर सी इसका सही होगा, जो आपके ये जनसंचार के ये माध्यम है। तो मतलब बेसिक नॉलेज है ये, देखिए आपकी बेसिक चीज़ें ही पूछी जा रही हैं, है ना।
तो वही चीज़ है, आपको ज़्यादा समझने की ज़रूरत नहीं, बस अपने दिमाग की बत्ती को जो है खोलने की ज़रूरत है कि डीप जाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे आप पूछते रहते हैं बार बार कि सर ये पुस्तक कैसी है, ये पुस्तक कैसी है, मतलब पुस्तक कोई भी हो उस पुस्तक को ढंग से पढ़ने के बाद ही हमारा जो एग्ज़ाम है वो सही तरीके से हो सकता है। नेक्स्ट प्रश्न है, देखिए वचन कितने प्रकार के होते हैं? तो वचन आपके दो प्रकार के होते हैं। अगर हिंदी की बात कर रहे हैं तो हिंदी में एक वचन और द्विवचन, ठीक है, तो ये दो ही हैं। एंड इसके अलावा पत्रकारिता का मूल उद्देश्य अधोलिखित में से कौन सा है? तो पत्रकारिता हम सब लोग जानते हैं कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा करना है उसका मूल उद्देश्य, ठीक है। कोई भी व्यक्ति जो है अपने अभिव्यक्ति का जो उसको स्वतंत्रता की रक्षा होनी चाहिए, ये चीज़ है। यहाँ पर देखिए इंग्लैंड की संसद ने प्रेस स्वतंत्रता किस सन में स्वीकार किया था? हालांकि थोड़ा सा ये जीके वाला आपको प्रश्न यहाँ पर जोड़ दिया गया है, तो इसका जो सही उत्तर था 1641, सही उत्तर होना चाहिए विकल्प नंबर बी 1641। चौंतीस से अठतीस तक जो अंग्रेजी के शब्द हैं उनका हिंदी रूपांतरण है पारिभाषिक शब्द। पारिभाषिक शब्दों की बात मैंने आपको पहले ही बता दी कि कहाँ से मिलेंगे, उसको भी आप वीडियो के जरिए देख लीजिएगा, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, ठीक है। अप्रूवल था तो अप्रूवल का मतलब होता है आपका अनुमति, ठीक है। फिर डेफर्ड बाय, डेफर्ड बाय का मतलब होता है आपका स्थगित वेतन, विकल्प नंबर ए। एक्टिंग का मतलब होता है कार्यकारी या कार्यवाहक भी आप इसको कह सकते हैं। स्पेशल मैनेजर का मतलब है आपका विशेष राजदूत, ठीक है। सैंक्शन का मतलब हुआ मंजूरी। और कौन सा छंद दोहा और रोला छंदों को मिलाकर बनता है? तो ये आपका कुंडलियां छंद है, ठीक है, कुंडलियां छंद। तो छंदों से बारे, छंदों के बारे में भी आपको थोड़ी बहुत चीज़ें याद रखनी है। दोहा में कितनी मात्राएं होती हैं, सोरठा में कितनी मात्राएं होती है, ऐसे ऐसे प्रश्न भी आपको पूछे जाते हैं, तो इनको भी आपने थोड़ा बहुत याद रख लेना है। और सवैया किस तरीके का छंद है, मातृ कौन सा है, है ना, इन चीज़ों के बारे में भी हल्की हल्की जानकारी रखना बहुत ही ज़रूरी है। नेक्स्ट देख लेते हैं, इसके बाद देखिए अगला प्रश्न है, लावनियों ठुमरियों आदि को आप किस प्रकार के काव्य में रखेंगे? तो लावनी जो महाराष्ट्र का है देखिए ये है ना, तो ये क्या है आपका गीतों में हम इसको रखेंगे, खंड काव्य के अंतर्गत भी नहीं लेंगे, एकार्थ भी नहीं और महाकाव्य भी नहीं है। ये गीत हैं या फिर जो नृत्य है, गेय काव्य बोल सकते हैं आप इनको, है ना, ठुमरियाँ लावनियाँ जो हैं, या फिर लोक साहित्य जो आप इसको इसकी श्रेणी में रख सकते हैं। संघ की राजभाषा हिंदी और लेपना और लिपि देवनागरी, ये बहुत बार पूछा जाता है, बहुत कॉमन सा प्रश्न है, ये 343 के अंतर्गत पूछा गया है। 351 में प्रचार प्रसार की बात कही गई है और 354 में जो है राजभाषा आयोग, इसका जो है जिक्र मिलता है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपने याद रखनी है। 343 से 351 तक भाषा संबंधी उपबंध है। इसके अलावा 120 और 210 में जो अनुच्छेद हैं वहाँ पर भी भाषा संबंधी उपबंध दिए गए हैं। 120 में संसद की भाषा में और जो एक दो सौ दसवां आपका अनुच्छेद है वो है आपका राज्य विधानमंडलों की भाषा जो है क्या होनी चाहिए, हिंदी के अलावा हिंदी या इंग्लिश कुछ भी हो सकती है, ये चीज़ भी आपको याद रखना है। राजभाषा विभाग स्वतंत्र रूप से किस वर्ष कार्य करने लगा? तो ये था 1975। ये भी हम उसी जगह देखते हैं जब हम राजभाषा के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है।
चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी भाषा को हमारे संविधान में राजभाषा घोषित किया गया था। आठवीं अनुसूची में भारतीय में कितनी भाषाएं, बाईस भाषाएं, ये प्रश्न भी बहुत बार पूछा जाता है। हिंदी पोर्टल वेब दुनिया, तो ये इंदौर से शुरू हुआ था। ये प्रश्न बहुत बार रिपीट होता रहता है। पिछली बार इस बारी की जो परीक्षा हुई थी देखिए एल टी टेट की, वहाँ पर भी इस प्रश्न को रखा गया था, तो इंदौर इसका सही उत्तर होगा। तो ये थे तैंतालीस प्रश्न, इसमें लगभग सारी चीज़ें इसने कवर कर ली थी। हालांकि और नीचे आप प्रश्न देखेंगे तो वहाँ पर आपको लिटरेचर के प्रश्न भी मिल जाएंगे और इस तरीके के जो सामान्य ज्ञान के प्रश्न भी दिख जाएंगे। नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए हर्बर्ट की जो पांच अवस्था पद्धति की सीमा क्या है। तो आपका जो टीचिंग वाला पोर्शन है उसको रखा गया है साइकोलॉजी वाला, ठीक है। तो यहाँ पर हर्बर्ट की पांच अवस्था पद्धति, सिंपल सा आपका एक तो यही हो गया कि हर्बर्ट की कितनी अवस्था पद्धति की सीमा कि, किस किस की बात कर रहे हैं, ये फाइव जो इनकी सिस्टम है देखिए पांच अवस्था पद्धति है ना, ये आपने याद रखना है। तो इसमें योजना को अधिक महत्व देने की बात इन्होंने कही है, ठीक है। विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। An example of verbal illustration is, तो इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए था, शाब्दिक निदर्शन का एक उदाहरण है। शाब्दिक आपका मॉडल शब्द है, चार्ट क्या है ये भी आपका इसी के अंतर्गत आएगा, ग्राफ भी आएगा। जो उपमा है ये आपका क्या आएगा, ये अशाब्दिक उदाहरण है। उपमा आप किसी से उपमित कर रहे हैं, है ना, उसको आप बता नहीं सकते, ये चीज़ है। शिक्षक का एक मुख्य गुण क्या है, शिक्षक का मुख्य गुण क्या होना चाहिए, वो शिक्षण में कौशल होना चाहिए। अगर उसके पास कौशल ही नहीं है तो वो फिर आगे नहीं पढ़ा सकता। तो ये सबसे ज़रूरी चीज़ है, उसमें कौशल होना चाहिए। अनुशासन से प्रेम, ये चीज़ हो सकता है कि अनुशासन प्रिय वो होना चाहिए, लेकिन उसके पास अगर कौशल नहीं है तो वो अधूरा शिक्षक माना जा सकता है। व्यवहारिक दक्षता भी ठीक है, लेकिन शिक्षण कौशल ज़रूरी है जो उसका मूल काम है, है ना। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, शैक्षिक दर्शन शास्त्र कहता है कि किस प्रकार की शिक्षा प्रदान की जानी चाहिए और क्यों। इसके विपरीत शिक्षा मनोविज्ञान का संबंध किससे होता है या किस दृष्टिकोण के साथ है, तो ये हो जाएगा आपका कब और कैसे। तो ये आपके पास अगर बीएड की जो पुस्तकें हैं वहाँ से आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी, आप उनको एक बार अच्छे से देखेंगे तो डेफिनेटली ये बेसिक चीज़ें आपकी वहाँ से क्लियर हो जाएंगी। तो यहाँ पर कब और कैसे आपका सही हो जाना था। अगला प्रश्न है देखिए, एक कक्षा शिक्षण की सबसे अच्छी पद्धति कौन सी है। तो अच्छी पद्धति जो मानी जाती है देखिए, जहाँ पर शिक्षक और जो शिक्षार्थी होते हैं वो आपस में क्या करते हैं, एक दूसरे से, मतलब जो शिक्षार्थी हैं वो शिक्षक से सलाह लेते हैं और विद्यार्थी क्या करता है उसके बाद अपने अपने जो उनके डाउट्स होते हैं उनको क्लियर करते हैं, ठीक है, आफ्टर कंसल्टिंग हिज टीचर. तो विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होना चाहिए। नेक्स्ट है देखिए, शिक्षा न केवल राष्ट्र की संस्कृति की सुरक्षा करती है वरन यह जो परवर्ती को समृद्ध करती है। परवर्ती मतलब जो बाद के लोग, बाद के जो आने वाली पुश्तें हैं उनको भी वो समृद्ध बनाती है शिक्षा। एजुकेशन का मतलब ये होता है। परिवार परवर्ती को परिभाषित थोड़ी ना करेगी वो, वो उनको समृद्ध बनाएगी, आध्यात्मिकता की ओर भी नहीं ले जाएगी। आध्यात्मिकता एक अलग इशू होता है, अलग चीज़ है, वो संकीर्णता भी हो सकता है, उसका संकीर्ण मतलब भी हो सकता है, लेकिन समृद्ध बनाती है परवर्ती को, ये चीज़ आपने याद रखनी है। तो ये उनचासवां प्रश्न का जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर ए होगा।
आज का आखिरी प्रश्न देखेंगे, बाकी वाला पोर्शन हम अगले लेक्चर में देखेंगे। यहाँ पर थोड़ा सा हमारा जो लेक्चर है वो लंबा हो जाएगा, नहीं तो यहाँ तक हम इतनी सारी चीज़ों को ही डिस्कस करेंगे। एक शिक्षक इनमें से कौन सा कार्य पूरी ज़िंदगी करेगा? तो शिक्षक को ये सभी काम अपनी ज़िंदगी में करने पड़ेंगे। बच्चों का अध्ययन भी करना पड़ेगा, पुस्तक का अध्ययन भी करना पड़ेगा और उसकी त्रुटियों का मूल्यांकन भी उसको समय समय पर करना पड़ेगा। तो विकल्प नंबर डी सही उत्तर होना चाहिए इस प्रश्न का। तो ये थे आज के 50 प्रश्न जो प्रीवियस ईयर पेपर में पूछे गए थे और पीवाई क्यूज करना बहुत ही महत्वपूर्ण है किसी भी परीक्षा को क्रैक करने के लिए। अगर आप ये चीज़ अच्छे से कर लेते हैं तो आप कोई भी परीक्षा अच्छे से समझ पाते हैं कि उसमें क्या क्या चीज़ें महत्वपूर्ण हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये हमारा प्रयास अच्छा लगा तो आप प्लीज़ अपने दोस्तों के बीच में इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। एक बार फिर से मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आप लाइव स्टूडेंट्स लाइव आना चाहते हैं, हमारे साथ लाइव क्लासेस अटेंड करना चाहते हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। आपको जो है वहाँ पर सीधे एक मैसेज आ जाएगा और सीधे हम आपको अपनी क्लास में एनरोल कर देंगे। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मुलाकात होगी अगले पचास प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।